मसकार दोस्तों, डॉक्टर जै हेल्थ, एजूकेशन में आपका स्वागत करता हूँ, और आज हम बात करेंगे एक नए टॉपिक पे लका होने के लच्छन हैं, गर्ब में लड़का होने पर गर्बपती महला करती है इससे परहिज, गर्बावस्ता किसी भी महला के लिए बहुत ही प्यारा समय होता है, लेकिन यह भी सच है कि इस दोरान महला बहुत से सारीरिक और मानसिक बदलाव से भी गुजरती है, प्रेगनेंची के दोरान बॉडी में लगातार हार्मोनल बदलाव होते रहते हैं, जिसके कारण महला के केवल सरीर में ही नहीं, बलकि आप देखने को मिलता है, महला की जीव का स्वाद भी बहुत बदल जाता है, और साथ ही महलाओं की पसंद और नापसंद भी बदल जाती है, गर्वती महला में हो रहे, इन ही बदलाव को देखकर कई बार अंदाज भी लगाया जाता है, कि गर्व में पल रहे सिस्सू लड जो कि यद महला को प्रेग्नेंसी के दौरान नापसंद होती हैं तो यह इस बात की और संकेत करती हैं कि गरब में पल रहा सिसू लड़का है तो दोस्तो इनी चीजों के बारे में आज हम डिसकस करेंगे अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं पहला संटम्स है इसका मीठा नहीं होता पसंद प्रेग्नेंसी के दौरान बॉडी में होने वाले हार्मोनल बदलाव के कान बॉडी में बहुत से बदलाव आते हैं और इस दौरान मुह का स्वाद बदलना भी आम बात होती है ऐसे में प्रेग्नेंसी के दौरान महला के गर्व में यद लड़का होता है तो महला को मीठा बिलकुल पसंद नहीं होता है बलकि इस दोरान महला को खटा, मसालेदार, तीखा खाने का मन करता है नम्मर दो ज्यादा आराम करना गर्ब में पलरहा सिसू यद लड़का होता है तो महला को आलस करना सारा दिन आराम करना आधी भी पसंद नहीं होता है जबकि ऐसा माना जाता है कि गर्ब में लड़की होने पर महला अधिक आलसी हो जाती है और ज्यादा आराम करना पसंद करत नम्मर 3 चौकलेट और आइसक्रीम प्रेगनेंसी महला के लिए नए नए अनवबों से भरपूर होती है इस दौरान महला का कभी किसी चीज की तरफ मना करसेत होता है तो कभी किसी चीज से गर्वदी महला परहेज करने लगती है इस दौरान महला का यद चौकलेट या आइसक स्क्रीम खाने का मन नहीं करता है और नहीं मैला इसे देखना पसंद करती है तो यह भी गर्व में लड़का होने का लच्ण होता है तो दोस्तों यहां पर यहां पर जो मैंने आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपके गर्व में पल रहा शिशू लड़का है या लड़की है अगर मेरे से कोई सला या सुझाब लेना चाहते हैं तो कमेंट करिए और दोस्तों पर्सनली मेरे से